Hello friends, welcome to my channel enjoy gardening. आज मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत perennial flowering plant के बारे में बताने वाली हूँ और इसका नाम है टोरेनिया और या विश बोन भी इसे बोलते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी इंटेंस फ्लावरिंग हो रही है इसमें। खूब सारे छोटे छोटे फ्लावर्स आते हैं। हाँ, इनमें खुशबू नहीं होती है, साइज़ बड़ा नहीं होता, लेकिन ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। एक साथ लगा दीजिए आप, छोटे छोटे फ्लावर्स और अट्रैक्टिव कलर्स में आते हैं खूब सारे। मैंने इसमें तीन कलर लगा रखे हैं और ये इतने सुंदर लगते हैं। सबसे अच्छी बात है कि आपको पूरे साल फ्लावरिंग देगा ये, और इसकी पत्तियों से ये पूरा भरा रहता है तो घना घना भी लगता है, बुशी बुशी भी लगता है। ये देखिए पास से मैं आपको दिखाती हूँ इसको क्लोज़अप करके, कितने सुंदर लग रहे हैं छोटे छोटे फूल इसके। ये जो फ्लावर्स हैं ये लेवेंडर कलर के हैं, मेरे पास तीन है, एक पिंक कलर का भी है और एक जो है पर्पल कलर का भी है। ये देखिए, ये बीच में जो है ना उसमें कम है वो पिंक है, और ये इधर वाला जो है वो पर्पल कलर का है। तो मैंने एक बास्केट के अंदर तीन फ्लाव flowering plant लगाए हुए हैं। आप इसको लगभग मिनिमम आठ इंच के गमले में लगा सकते हैं और बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं नर्सरी में। मैं पचास पचास का एक प्लांट लेकर के आई थी। सबसे पहले मैं बात करती हूँ इसकी सनलाइट के बारे में। इसको सनलाइट उतनी ही चाहिए है जैसे flowering plants को चाहिए होती है, उतनी ही इसको चाहिए। ये देखिए पिंक वाला है, ये बीच में लगाया मैंने ये प्लांट, तो इसके इसके फ्लावर्स दिख नहीं रहे। ये ये जो है पर्पल वाला है साइड में, और ये इधर वाला जो है वो लेवेंडर कलर का है। तो इनको सनलाइट चाहिए, आप ऐसी लोकेशन पे रखें जहाँ पे इनको गर्मियों में तो मॉर्निंग इवनिंग की सनलाइट मिल जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी में ये सर्वाइव नहीं कर पाता है, जल जाता है, पत्ते जल जाते हैं इसके। तो उस समय थोड़ा सा इसको आप ऐसी जगह रखें जहाँ मॉर्निंग इवनिंग में मिले। और अगर जो है सर्दियों की बात करूँ मैं, तो सर्दियों में ये डोरमेंसी पीरियड में थोड़ा चला जाता है, क्योंकि सर्दियाँ इसको बर्दाश्त नहीं रहती है। तो उस समय आप इसको पूरे दिन भर की सनलाइट में भी रख सकते हैं। हाँ, आपके यहाँ टेम्परेचर मॉडरेट रहता है तो कहीं भी आप रखिए, पूरे दिन भर का इसको सनलाइट दीजिए, ऐसी जगह रख सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ राजस्थान की बात कर रही हूँ, फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर ये बर्दाश्त नहीं कर पाता है। तो उस समय आप इसको थोड़ा सा आ, क्या कहते हैं उसको, फिल्टर्ड सनलाइट में रख सकते हैं, या फिर ऐसी जगह जहाँ मॉर्निंग इवनिंग की सनलाइट मिले। ये प्लांट इतना बुशी बुशी दिखाई देता है कि इसको आप अलग अलग गमले में लगा करके और खूब सारे कलर लगा करके और एक साथ रख सकते हैं, तो ये बहुत ही आपका गार्डन जो है बहुत ही प्यारा लगेगा। देखिए मैंने इसको कैसे बास्केट में लगाया हुआ है, तो एक एक साथ भी आप इसको लगा सकते हैं, या बड़ा कोई आपके कोई लंबा सा ऐसा प्लांट है तो उसके चारों तरफ जगह है तो वहाँ इसको लगा दीजिए। एक सवा फीट से ज़्यादा इसकी हाइट नहीं होती है। तो ये मैंने देखिए इसको बास्केट में लगाया और एक साथ मैंने इसमें तीन प्लांट लगाए। तो इस तरह से कोई लंबी सी बास्केट हो तो उसमें भी आप लगा सकते हैं और एक साथ कई कलर के फूल लगा दीजिए। देखिए कितने सुंदर लग रहा है इसमें बास्केट में मैंने लगाया है। और ऐसी आप तीन चार बास्केट रख लीजिए अगर आपके पास जगह है। मेरे पास तो इतनी जगह नहीं है तो मैंने एक ही बास्केट में लगा रखा है। और एक बार आप इसको ले आएंगे तो ये हर साल फ्लावरिंग करता रहेगा आपको, क्योंकि इसका प्रोपगेशन भी बहुत ही आसान है।
तो इससे आप कई सारे प्लांट बना सकते हैं। ये देखिए इसके पत्ते भी कितने सारे आते हैं, बुशी बुशी से आते हैं। पानी की अगर मैं बात करूँ तो इसको बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल पसंद नहीं है, बस एक दिन इसके चल जाए पानी आप उतना ही दीजिए। मिट्टी अगर आपने इसकी सौगी कर दी तो उससे क्या होगा कि ये प्लांट में बहुत ही जल्दी रूट रॉट और फंगल इन्फेक्शन के चांसेस हो जाते हैं। तो इसलिए पानी आप इसको इतना ही दीजिए कि ये बर्दाश्त कर सके, सौगी न करनी है आपको मिट्टी इसकी बिल्कुल भी। सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप बिना देखे पानी डालें, उससे अच्छा मिट्टी की लेयर को आप हाथ लगा के छू के देख लीजिए। अगर आपको लगता है कि ऊपर की सॉइल आपको सूखी सूखी लग रही है तो आप उसमें पानी दीजिए, क्योंकि मिट्टी को एकदम ड्राई साइड भी लेके नहीं जाना है, वरना फ्लावर्स क्या होता है मुरझा जाते हैं। flowering plant जितने भी होते हैं ना वो मुरझा जाते हैं अगर आपने उसमें पानी कम दिया, और ज़्यादा भी नहीं चाहिए। तो ये थोड़ा सा क्या होता है आपको बैलेंस बना के चलना है। आपको ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए तो आप इसको आठ इंच के गमले में ही लगाइए और ऊपर से ट्रिमिंग इसकी करते रहिए, तो उससे क्या होगा कि ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता रहेगा। देखिए मेरे पीछे जो है ना इस पॉट प्लांट के पीछे जो गमले हैं उसमें गुलाब लगे हुए हैं, तो उसमें मैंने साइड में थोड़ी जगह बच रही है तो वहाँ पे मैंने पोर्चुला का भी लगाया हुआ है और अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है उसमें भी। पॉटिंग मिक्स की अगर मैं बात करूँ इसमें तो आप एक हिस्सा लीजिए गार्डन सॉइल और एक हिस्सा इसमें रिवर सैंड ज़रूर मिलाइए, यानी कि बजरी जो कंस्ट्रक्शन साइट पर मिलती है उससे सॉइल इसकी वेल ड्रेन हो जाएगी। वेल ड्रेन सॉइल बनाना बहुत ही ज़रूरी है इस प्लांट के लिए। और एक हिस्सा इसमें Vermi compost या कोई सी भी गोबर की खाद डाल दीजिए। देखिए इसके रूट्स कितनी बारीक बारीक होती हैं, तो जब आप नर्सरी से इसको लेकर के आएँ तो आप ध्यान रखिए कि बिल्कुल एज it is निकाल के इसको गमले में लगा दीजिए। अगर इसकी रूट्स डैमेज हो गई तो ये प्लांट नर्सरी से लाने के बाद एक दो दिन बाद ही मर जाएगा। तो इसका रूट बॉल बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत कीजिए। इसके पॉटिंग मिक्स में साथ ही आप एक चम्मच बोन मील डाल दीजिए, उससे क्या होगा स्लो रिलीज fertilizer हो जाएगा। और दूसरा इसमें आधा चम्मच आप डाल दीजिए कोई भी फंजीसाइड, जैसे साफ वगैरह डाल सकते हैं, तो उसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अमेज़ोन पर आराम से मिल जाता है वो। उससे क्या होगा कि एक तो आपको बार बार fertilizer डालने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दूसरा ये है कि फंगल इन्फेक्शन के कोई चांसेस नहीं रहेंगे। तो पहली बात तो ये फ्रेंड्स की इस प्लांट को बहुत ज़्यादा आपको fertilizer देने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप ही बढ़िया से फ्लावरिंग करता रहता है। और ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए आपको क्या करना है, जिसके जो मुरझाए हुए जो स्पेंट फ्लावर्स होते हैं आप उनको ऐसे पिंच करते रहिए, तो उससे क्या होगा कि नए नए फ्लावर्स नए नए बर्ड्स को खिलने की जगह मिलेगी ब्रांचेस के ऊपर। और अगर आप इसके सीड्स चाहते हैं तो आप इनको लगे रहने दीजिए। आखिर में थोड़ा सा जैसे सीज़न जब इसका ऐसा हो जाता है तब जैसे सर्दियों के बाद आप इसके जो बर्ड्स हैं, ये जो स्पेंट फ्लावर्स हैं, इनको आप मत तोड़िए, तो आपको फरवरी मार्च में इसके जो है सीड्स मिल जाएंगे और आप नया प्लांट इससे फिर से ग्रो कर सकते हैं। इसमें आपको कोई ऐसे केमिकल fertilizer वगैरह देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, जैसे DAP वगैरह डालते रहते हैं हम फ्लावरिंग के लिए। इसमें आप हर वीक liquid fertilizer जो घर का बना हुआ होता है, अगर आपको नहीं मालूम है तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा उसका। तो एक गिलास आप कोई सा भी liquid fertilizer बनाइए और इसमें डाल दीजिए, बहुत है इसके लिए, इससे ज़्यादा इसको ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इसकी ये बड है जो अभी खिली नहीं है और इसी में ही इनके जो है सीड्स बनते हैं। ये जो इनकी जो बड्स होती हैं, जब ये फ्लावर्स जो है स्पेंट हो जाते हैं तब इसमें पीछे इसके सीड्स बनते हैं। तो जब फ्लावर्स के सूख जाएं तब आप इनके सीड्स निकाल लीजिए, मैं उस पर उसके ऊपर अलग से एक वीडियो बनाऊंगी।
और आप इसको कटिंग से भी लगा सकते हैं, इसका प्रोपगेशन दोनों तरीके से होता है और नर्सरी से भी ला के लगा सकते हैं, क्योंकि सीड्स वगैरह से कई बार क्या प्रॉब्लम हो सकती है, एक तो देर से फ्लावरिंग होती है, आप जब चाहते हैं जब नहीं होती है। दूसरी बात ये कि बहुत ही कम प्लांट जो है ना निकल पाते हैं, क्योंकि सीड्स इनके बहुत बारीक होते हैं। देखिए मैंने आपको दिखाया ना कितने सारे फ्लावर्स मैंने तोड़ दिए हैं। तो पॉटिंग मिक्स आप इसका बेस्ट बनाएंगे तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता रहेगा। और इसके अलावा जो है हमेशा थोड़ी सी निगाह बना रखिए प्लांट के ऊपर कि उसके ऊपर कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं लग गया है, कैटरपिलर वगैरह, या इसके पत्ते गल रहे हैं, पीले पड़ रहे हैं, इसका मतलब ये कि इसमें कुछ रूट रॉट हो रहा है। तो उसके हिसाब से आप देखते रहिए कि पानी कहीं ज़्यादा तो नहीं हो रहा है। जिस ब्रांच के ऊपर कोई कली नहीं है उस ब्रांच को आप ऊपर से थोड़ा सा ट्रिम कर दीजिए, तो उससे क्या होगा कि खूब सारी नीचे से ब्रांचेस निकलेंगी और उसी में से जो है बर्ड्स निकलती हैं। जितनी ज़्यादा ब्रांचेस होंगी ना प्लांट में, बर्ड्स उसमें से ज़्यादा निकलती हैं। देखिए मैं आपसे बातें करते करते इसके स्पेंट फ्लावर्स तोड़ रही हूँ, कितना प्यारा लग रहा है। देखिए छोटा सा प्लांट है ये, और ये बहुत ही सस्ते मिलते हैं, तो इनको आप ला करके घर में लगा सकते हैं और खूबसूरती बढ़ा सकते हैं आपके गार्डन की। देखिए कितना सुंदर सुंदर, कितना प्यारा कलर है ना। वैसे फ्लावर्स तो कोई से भी हों, सभी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। कुदरत ने फ्लावर्स को बनाया ही इतना खूबसूरत है। और ये तो स्पेशली जब छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं ना और खूब सारे उगते हैं तो बहुत ही प्रिटी लगते हैं। एक चीज़ आपको ज़रूरी बताना भूल गई कि बारिश के मौसम में थोड़ा ध्यान रखिए कि ज़्यादा पानी इसमें ना पड़े, ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ पूरे दिन की बारिश इसको ना मिले। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस कर लीजिए। फिर मिलूंगी, बाय बाय।